हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का आपके इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, इस वक्त हम हैं आपके इग्नू की साइट पे और आज हम आपको बताने जा रहे हैं BED को लेकर के। इग्नू ने जो है नोटिफिकेशन निकाला था कि जो BED के फॉर्म है जल्दी भरे जाएंगे। तो जी हाँ, BED के फॉर्म जो हैं वो आ चुके हैं, आप यहाँ पे देख रहे हैं। और ये भी बता दूं कि जो BED इस बार है एनटीए कंडक्ट करवा रहा है, यानी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है एनटीए, वो आपका BED जो है वो कंडक्ट करवाएगा, एंट्रेंस एग्जाम करवाएगा। तो चलिए फिर देख लेते हैं कि जो BED के फॉर्म है वो कैसे भरना है, पूरी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स इसमें लगेंगे, ठीक है ना, सभी कुछ इस वीडियो में ले लेते हैं। लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए, और वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट्स करिएगा। और जब आप इसको स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पे आप देख रहे हैं registration open for open mat यानी MBA के लिए एंड BED एंट्रेंस टेस्ट के लिए जो है वो फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो चलिए आइए फिर जल्दी से देख लेते हैं। इसे क्लिक करते हैं और एक न्यू विंडो जो आपके सामने ओपन हो रहा है, Indira Gandhi National Open University open mat and BA, open mat यानी MBA and BEd entrance examination है। इसको नीचे स्क्रॉल करके आते हैं तो यहाँ पे देखिए, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे दो लिंक दिए हुए हैं। पहला जो लिंक है वो आपका है एक्स एल भी आई यानी कि MBA का, और जो दूसरा लिंक है वो है आपका BED का। तो हम BED को क्लिक करते हैं और चलते हैं इसके अंदर, ठीक है। और एक न्यू जो विंडो है वो आपके सामने ओपन होगा कुछ इस तरह से, और ये BED 2020 का जो है एंट्रेंस टेस्ट के लिए वो फॉर्म भरे जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं यहाँ पे स्टेप टू अप्लाई ऑनलाइन। तो चलिए सबसे पहले क्या करना होगा इस पे, इस पे सबसे पहले आपको यहाँ पे apply for online registration, online registration पहले आपको करना है यहाँ पे, ठीक है ना। सेकंड स्टेप जो आपकी होगी वो होगी फिल ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म, यानी फॉर्म जो है वो ऑनलाइन ही आपको भरे जाने हैं। तो सेकंड स्टेप आपकी ये हो जाएगी। थर्ड स्टेप आपकी होगी upload scan photo and signature, आपको अपनी फोटो और सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना होगा। फोर्थ जो आपकी स्टेप होगी वो होगी पे एग्जामिनेशन फीस, जो इसकी फीस रखी गई है वो आपको यहाँ पे पे करना होगा। और फिर इसके बाद डाउनलोड, अ, कंफर्मेशन पेज जो है वो आपको करना होगा, ठीक है ना। एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे जैसे दिया हुआ है तो BED 2020 ऑलरेडी सेलेक्ट है और इस यहाँ पे न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन के लिए है और only registration candidate sign in, जो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन अपना करवा चुके हैं। तो चलिए यहाँ पे हम अप्लाई करते हैं, ठीक है ना। और जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो देखिए न्यू विंडो ओपन हो रही है और इसमें सबसे पहले रजिस्ट्रेशन है, तो हमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, नीचे आते हैं, यहाँ पे हमें आना पड़ेगा और यहाँ पे देखिए इंस्ट्रक्शन आपको पहले पूरे पढ़ने होंगे, तो आप इसे पहले पढ़ लीजिए जो जितने भी इंस्ट्रक्शन यहाँ पे दिए हुए हैं।
देन इसके बाद आपको जो है यहाँ पे क्लिक करना होगा, यानी I have downloaded information bulletin, read and understood all the instruction जो दिए हैं आपने उसे पढ़ लिया है, इसे ओके करना है और ओके करने के बाद क्लिक here to proceed पे क्लिक करना है। न्यू विंडो फिर आपके सामने ओपन होगा और न्यू पेज जो ओपन होगा उसमें अब आपको फर्स्ट होगा रजिस्ट्रेशन का, रजिस्ट्रेशन फॉर्म है आपका, ठीक है। तो इस रजिस्ट्रेशन फॉर्म में जो भी इंफॉर्मेशन आपसे मांगी गई है वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको फिल करनी है। जैसे पर्सनल डिटेल यहाँ पे है तो सबसे पहले कैंडिडेट्स नेम आपको लिखने होंगे, फिर यहाँ पे मदर्स नेम लिखना होगा, आइडेंटिटी टाइप्स आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, voter ID card, student ID या फिर पासपोर्ट या फिर आधार कार्ड जो भी है यहाँ पे। आइडेंटिफिकेशन नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा। देन इसके बाद यहाँ पे पर्सनल डिटेल में इधर तो फादर्स नेम यहाँ पे डालना होगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आपको अपनी डालनी है और यहाँ पे जेंडर डालना होगा, मेल फीमेल जो भी आप हैं। देन इसके बाद सेकंड पे आते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल पे आते हैं, ठीक है। कॉन्टैक्ट डिटेल पे आने पे यहाँ पे आपको एड्रेस डालना होगा, फिर यहाँ पे आपको सिटी टाउन डालना होगा, यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट डालना होगा, यहाँ पे आपको अपना ईमेल देना होगा, landline number with STD code आपको यहाँ पे देना होगा। इसके साथ में इधर आ जाते हैं तो लोकेलिटी यहाँ पे देनी होगी, स्टेट आपको यहाँ पे भरना होगा, pin code, mobile number fill करना होगा। देन यहाँ पे पासवर्ड आपको चूज करना होगा, पासवर्ड लेना होगा। पासवर्ड किस तरह से लेना है यहाँ पे दिया हुआ है, your password must satisfy the following, यानी कि पासवर्ड जो है एट से थर्टीन करेक्टर का होना चाहिए, ठीक है ना, एट से कम से कम एट और ज़्यादा से ज़्यादा thirteen character. Password must have at least one upper case alphabets and one जो होता है लोअर केस अल्फाबेट्स होना चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग आप अपना पासवर्ड जो है यहाँ पे चूज करिए। फिर यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन दिया हुआ है वो आपको यहाँ पे भरना है, यानी जो यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है which is the website you rarely visit, या फिर what is your neighbour's pet names, what is the registration number of your first vehicles, इस तरह के कुछ क्वेश्चंस रहते हैं कि जब यदि आप अपना पासवर्ड खो जाते हैं तो इन क्वेश्चन को आंसर देके आप अपने पासवर्ड को प्राप्त कर सकते हैं, अकाउंट को प्राप्त कर सकते हैं। सिक्योरिटी क्वेश्चंस कुछ यहाँ पे पूछे जाते हैं। फिर यहाँ पे आ, इधर आते हैं तो कंफर्म पासवर्ड है, यानी पासवर्ड डालना है, फिर यहाँ पे कंफर्म करना है, उसे अगेन उसी पासवर्ड को डालना है, फिर यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चंस आपको एक करना है, यहाँ पे जो भी क्वेश्चंस आप लेंगे सेलेक्ट करेंगे उसका यहाँ पे आपको आंसर देना होगा। ओके, इतना क्लियर हुआ। इसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी पिन है, तो इंटर सिक्योरिटी पिन यानी जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ये चीज़ जो लिखा हुआ है कैप्चा, ये चीज़ आपको यहाँ पे फिल कर देनी है। ओके, और जैसे ही आप इसको फिल करने के बाद सबमिट कर दीजिएगा, क्योंकि अभी हमने फिल नहीं किया है इसलिए देखिए सभी चीज़ें ब्लैंक आ गई, रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड करके आ गए। जब आप सभी चीज़ें फिल कर देंगे और राइट इन्फॉर्मेशन देंगे और सबमिट कर देंगे तो डायरेक्ट आप कहाँ पे पहुँचेंगे, एप्लीकेशन फॉर्म पे पहुँच जाएंगे। फिर वहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म होगा तो एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करना होगा, ठीक है ना।
यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म में आपसे आपकी एलिजिबिलिटी वगैरह पूछी जाएगी, वो आपको उसमें सब कुछ डालना है जिस तरह से आप एक एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए फॉर्म फिल करते हैं। और जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म जो है आप फिल कर लेंगे तो उसमें फिर नीचे सबमिट करने के लिए दिया होगा। अभी ये ऑप्शन नहीं ओपन हो रहा, सिर्फ रजिस्ट्रेशन का ओपन हो रहा है। रजिस्ट्रेशन का जैसे स्टेप कंप्लीट होगा तो ये एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। एप्लीकेशन फॉर्म का जब कंप्लीट होगा, सबमिट कर देंगे तो फिर आपको यहाँ पे पहुँचाएगा। तो यहाँ पे ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा इमेज अपलोड का, और आपको इमेज अपनी वहाँ पे अपलोड करनी होगी। कितने केबी में क्या है यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे सभी चीज़ें से इंस्ट्रक्शन में दी रहती हैं। इन चीज़ों को पढ़ लीजिएगा कि जो इमेज है आपकी फ़ोटो जो है वो कितने केबी की होगी, ठीक है ना, या कितने एमबी तक की होगी, ये सभी चीज़ें इसमें दी हुई हैं, तो आप इसको पढ़िएगा। और जैसे ही आप इसको अपलोड कर देंगे, ठीक है ना, और यहाँ पे सिग्नेचर भी आपसे मांगेगा, तो सिग्नेचर भी एक आप अपनी सिग्नेचर की जिरोक्स बनाइए, उसको भी इमेज में कन्वर्ट करिए। अब इमेज जेपीजी में वो आपको उसमें करना होगा, देन यहाँ पे अपलोड करना होगा, और अपलोड करने के बाद सबमिट करेंगे तो फिर आपके लिए ये ऑप्शन आपका ओपन हो जाएगा फीस पेमेंट का। यहाँ पे आपको जो आपकी फीस है इसकी, यहाँ पे देखिए examination fees in the rupees IGNOU B Ed twenty two thousand twenty rupees six hundred, six hundred जो है ये आपसे चार्ज ले रहा है, यानी छः सौ रुपये आपको यहाँ पे पे करना होगा। ओके, ठीक है ना। तो इतना कब जैसे आप प्रोसेस कर लेंगे तो डायरेक्ट जैसे ही फीस पेमेंट पे जाएंगे तो वो आपको लेके जाएगा उस साइट पे जिस मोड से आप अपनी फीस जो है सबमिट करना चाहेंगे, और वहाँ पे जाके आपको ये फीस सबमिट करनी होगी। और इस तरह से वहाँ पे आ जाएगा योर पेमेंट इज सक्सेसफुल, और सक्सेसफुली और आपकी पेमेंट जो है ये सक्सेसफुल हो जाएगी, मतलब आपका फॉर्म पूरा भर गया है, तो उसका आपको इस, इस प्रिंट लेके रखना है। ओके, तो आप जब भी इस फॉर्म को भरें तो एक बार इंस्ट्रक्शन को ज़रूर पूरा आप पढ़ें, क्योंकि जब तक आप इंस्ट्रक्शन नहीं पढ़ेंगे, जो दिशा निर्देश दिए हुए हैं उनको नहीं पढ़ेंगे तो आप फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे और आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। जैसे कि यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे मैंने इमेज की बात कही थी, तो देखिए यहाँ पे जो आप फोटोग्राफी स्कैन करेंगे, सिग्नेचर करेंगे, वो जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में होगी, ठीक है। अगर हम इसकी साइज़ की बात करते हैं फोटोग्राफ की, तो वो आपकी टेन के बी से ट्वेंटी के, टू हंड्रेड के बी, यानी टेन के बी से टू हंड्रेड के बी के बीच की होगी। उससे ज़्यादा अगर आप कर लेंगे तो फिर वो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, आप डाउनलोड ही नहीं कर पाएंगे उसे। इन चीज़ों को आपको इसमें विशेष तौर पे ध्यान रखना है। और साथ ही साथ में साइज ऑफ स्कैन सिग्नेचर, आपको सिग्नेचर जो अपने स्कैन करके रखने हैं वो फोर के बी से थर्टी के बी, यानी चार के बी से तीस के बी के बीच का, यानी कम से कम चार, ज़्यादा से ज़्यादा तीस के बी का होने चाहिए। एक चीज़ यहाँ पे आप विशेष तौर पे ध्यान रखिएगा, जो फोटोग्राफ है वो शुड बी कलर्ड और black white but clear contrast, यानी जो फोटोग्राफ आप लगाएंगे वो Should be coloured और ब्लैक एंड व्हाइट, यानी कि कलर भी आप लगा सकते हैं, ब्लैक एंड व्हाइट भी आप यूज कर सकते हैं, लेकिन जो कॉन्ट्रास्ट उसका फोटो का होता है वो क्लियर इमेज होनी चाहिए, जिससे ये पता चले कि ये जो आपकी इमेज है वो आपकी ही है। तो जब भी आप फॉर्म भरें तो इंस्ट्रक्शन को एक बार ज़रूर यहाँ पे देख लें। तो आई थिंक ये वीडियो आपकी समझ में आ गया होगा किस तरह से आपको भरना है। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगी, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ से आप साइट में आ सकते हैं। यदि आपको प्रॉब्लम हो रही है फॉर्म को फिल करने में स्टार्टिंग में, जैसे कि आप रजिस्ट्रेशन में ओके, और देन इसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, इमेज अपलोड में हो गया, तो आप हमें कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं वीडियो बना के आपके लिए दूसरा अवेलेबल करवा दूंगी फिल करते हुए, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।